C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ 114 है। आनंदमयी कविता। पाठ 24 शीर्षक गिरे ताल में चंदा मामा। गिरे ताल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा। फंसे जाल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा। सबने देखा एक अचंभा, मछुआरे ने जाल समेटा। कहीं नहीं थे चंदा मामा, कहाँ गए जी चंदा मामा? लेखक राजेश जोशी। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें चांदनी रात में एक ताल में एक मछुआरा अपना जाल चाँद की आकृति जो ताल में जल पर दिखाई दे रही है, उस पर फेंकता है, इस उद्देश्य से कि वो चाँद को अपने जाल में फंसाकर ले जाएगा, किंतु चाँद उसके हाथ नहीं आता। पृष्ठ 115 है।
शब्दों का खेल। एक, कविता में अचंभा शब्द आया है। कविता पढ़कर अनुमान लगाइए कि इस शब्द का अर्थ क्या हो सकता है। दो, यहाँ दिए हुए किस वाक्य में अचंभा शब्द का सही प्रयोग हुआ है? यह देखकर अचंभा हुआ कि सूरज प्रकाश देता है। यह देखकर अचंभा हुआ कि चाँद रात में दिखता है। यह देखकर अचंभा हुआ कि आधे मैदान में बारिश हुई और आधा मैदान सूखा था। इनमें से कौन से वाक्य में अचंभा शब्द का सही प्रयोग हुआ है, उस पर चिन्ह लगाइए। तीन, इस कविता में चंदा मामा की जगह पर सूरज दादा कहकर इस कविता को पढ़िए। अपनी नई कविता को कॉपी में लिखिए। मिलकर पढ़िए। चाँद की रोटी पानी में आई, मछली फिर भी खा न पाई। मोहम्मद साजिद खान।
इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें ताल में चाँद का प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है और उसके चारों ओर एक मछली उस चाँद को रोटी समझकर उसे खाने के उद्देश्य से तैरती हुई नज़र आ रही है।
सोचिए और लिखिए। एक, चाँद की रोटी किसे कहा गया है? दो, मछली चाँद की रोटी क्यों नहीं खा पाई होगी?
शिक्षण संकेत।
बच्चे अचंभा का जो भी अर्थ बताएँ, उस पर बच्चों से बातचीत कीजिए।
सारंगी, वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.